हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे फर्स्ट हिंदी वीडियो पे आप सभी को वेलकम। तो मैं आज एक डिलीशियस रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ, तो जिसका नाम है फूलगोभी पनीर। तो मैं फूलगोभी पनीर पूरा पूरी अपने तरीके से बनाऊंगी और उस रेसिपी को मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आप लोग उन वीडियो पे बने रहिए और देखते रहिए मैं इस रेसिपी को किस तरह से सिंपल और इजी तरीके से बनाती हूँ। तो पहले ही मैंने बड़ा बड़ा कटा हुआ फूलगोभी ले लिया है, धो के अच्छे से काट के मैं ले ली हूँ। एक tomato puery ले ली हूँ और 100 ग्राम पनीर ले ली हूँ, मटर ले ली हूँ एक कटोरी और तीन से चार हरी मिर्च ले ली हूँ और जीरा वन टेबलस्पून ले ली हूँ और उसी का मैंने पेस्ट भी बना लिया है क्योंकि मुझे पेस्ट का ज़रूरत है। और अदरक लहसुन यहाँ मैंने ले लिया है, उसका भी मैंने पेस्ट बना के रख ली हूँ क्योंकि यही इंग्रेडिएंट से मेरा आज ये रेसिपी बनने वाली है। तो चलिए मेरे किचन पे। तो मैंने कढ़ाई पे तेल दे दिया है, तेल गरम हो गया है। तो अभी मैंने फूलगोभी इसमें डाल दे रही हूँ, उसको अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी अभी, क्योंकि फूलगोभी का अच्छे से फ्राई होना इस रेसिपी पे बहुत ज़रूरी है। तो अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी। ये रेसिपी मैं पूरी पूरी अपने तरीके से बना रही हूँ, मैं आप लोगों को देखते रहिए और घर में एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और कमेंट पे बताइएगा कि इस रेसिपी खाने में कैसी बनी है। तो मैं अच्छे से इसको फ्राई कर लेती हूँ, थोड़ा ब्राउन ब्राउन में फ्राई कर लूँगी। तो मेरा फ्राई हो चुका है, अभी मैं इसको एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। अब मैं कढ़ाई में थोड़ा सा तेल ऐड कर दूँगी क्योंकि उसी में मेरा सब्जी ठो बनेगा। उसमें हाफ टेबल स्पून मैंने जीरा दे दिया और तीन से चार हरी मिर्च मैंने दे दी। उसको अच्छे से मैं मिला लूँगी। उसमें ऐड कर दूँगी एक तेज़पत्ता, आधा चम्मच अदरक पेस्ट, आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट और एक चम्मच जीरा का पेस्ट मैंने इसमें दे दिया और उसको अच्छे से मैं मिला लूँगी। स्वाद अनुसार मैंने यहाँ नमक दे दी हूँ और दे दूँगी हल्दी पाउडर हाफ टेबल स्पून। अच्छे से मैं इसको मिला लूँगी।
अच्छे से मैं मसाला को पूरा भून लूँगी, उसमें मैं ऐड कर दूँगी tomato puery. और हाफ़ चम्मच मैं यहाँ ऐड कर दी हूँ कश्मीरी रेड चिली पाउडर। अभी सबको अच्छे से मसाला को मैं अच्छे से भूंज लूँगी, पूरा जब तक तेल ना छोड़ दे। तो मेरा मसाला भूंजना पूरा पूरी कंप्लीट हो गया। इसमें मैं अब जो मटर मैं दिखाई थी, वो मटर को मैं ऐड कर दी हूँ। अभी उसको अच्छे से मिला लूँगी और अच्छे से मैं फ्राई कर लूँगी। ये रेसिपी खाने में बहुत ही मज़ेदार होने वाली है तो आप लोग घर में ज़रूर एक बार बना के ट्राई कीजिएगा। तो मेरा मसाला हो गया है, अब इसमें मैं डाल दूँगी फूलगोभी। अब fulkopi दे के भी उसको अच्छे से मैं मिला लूँगी। घर में अगर थोड़ा fulkopi रहता है, थोड़ा मटर रहता है, थोड़ा पनीर रहता है, उसको अलग से बनाने का कोई ज़रूरत नहीं है। आप सब ऐसे मिला के भी एक अच्छा रेसिपी आप सब लोग बना सकते हैं। तो इसको मैं अच्छे से मिला ले रही हूँ। इसमें मैं हाफ़ ग्लास पानी ऐड कर दूँगी। अच्छे से मैंने पानी दे के मिला लूँगी। अब उसको मैं लो फ्लेम में पाँच मिनट के लिए ढक के रख दूँगी। पूरा पूरी लो फ्लेम में मैं रख दूँगी। तो मेरा फाइव मिनट्स हो गया है तो अब मैं देखने, देख रही हूँ कैसा हुआ है मेरा सब्ज़ी। ये रेसिपी अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो आप एक लाइक कीजिएगा और घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। तो मैं अभी कटा हुआ पनीर को मैं ऐड कर दी हूँ। मैं पनीर को फ्राई नहीं की हूँ अलग से, कच्चा पनीर ही मैं ऐड कर दी हूँ, क्योंकि इसमें ऐसा अगर डालेंगे तो इसका खाने का जो टेस्ट है पनीर का वो एक अलग ही आएगा। तो इसमें मैं पनीर ऐड कर दी हूँ। अब उसको दो से तीन मिनट तक छोड़ दूँगी। फिर से कोई ढकने का ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही। इसमें फिर मैं हाफ़ टेबल स्पून garam masala में ऐड कर दी हूँ। जो रेसिपी का जो टेस्ट है वह और ज़्यादा दुगना कर देता है garam masala देने के कारण से। और मैं अभी धनिया पत्ता गार्निश के लिए दे दी, क्योंकि खाने के साथ साथ दिखने में भी कोई भी सब्ज़ी बहुत अच्छा होना चाहिए, अट्रैक्टिव होना चाहिए। तो मेरा रेसिपी पूरा पूरी कंप्लीट है, मैंने एक प्लेट में उसको डाल दिया है। तो आप लोग उन घर में ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा और मेरा रेसिपी कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो मेरा ये रेसिपी का फाइनल लुक फूल गोभी पनीर, एक नई रेसिपी पूरा पूरी मैं अपने तरीके से बना के आप लोगों के साथ शेयर की हूँ। तो वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.